उस संस्कार को ग्रहण करें और आगे जीवन में उनको कामयाबी मिले।
धन्यवाद।
धन्यवाद।
और देखो, माँ बाप का बच्चे जो है कि चाहे बेटी हो बेटा हो, वो कहते हैं कि बच्चे जो है कि माँ बाप के शान होते हैं। लेकिन शान कब होते हैं? जब बच्चे का अच्छे संस्कार होता है। जबकि समाज में, संसार में जब बच्चे अच्छे कार्य करते हैं उस समय माँ बाप का नाम होता है कि फला के जो है कि बच्चे कितना अच्छा कार्य कर रहे हैं।
बिल्कुल
लेकिन अगर कहीं पे ऐसा होता है कि कई बच्चे कोई अगर छोटी सी भी गलती कर जाते हैं तो उस टाइम माँ बाप का सर नीचा हो जाता है वहाँ पे।
yes.
जैसे कि अक्सर कहा गया है कि अगर हम खीर अगर घर में बनाते हैं तो उसमें कितनी जो है कि दूध की और सामग्री की ज़रूरत पड़ती है, लेकिन बनाने को तो हम उसको बड़ी मेहनत से बना करके तैयार कर देते हैं, लेकिन अगर उसमें जरा से अगर मिट्टी पड़ जाए या रेत पड़ जाए तो सारा जो है कि बेकार हो जाता है।
खराब हो जाता।
Right right
इसी प्रकार से जो भी यहाँ के संस्कार मिल रहे हैं वो तो बहुत अच्छे हैं, लेकिन उसका ध्यान रखना है कि अपने जीवन में किस प्रकार से कैसे कामयाबी मंजिल को प्राप्त करना है। <clears throat> जैसे कि कहा गया है कि एक छोटा सा श्लोक की हिम्मतें मरते मत दे खुदा, कि मतलब कि जो इंसान अपने आप में हिम्मत रखता है कि नहीं हमने ये कार्य को करना है, तो उसमें अवश्य उसको मालिक जो है कि मंजिल तक पहुंचा देता है। लेकिन सबसे पहले अपने आप में उसको हिम्मत रखनी पड़ती है कि हमने इस कार्य को करना है, तो उसमें अवश्य उसको कामयाबी मिल जाती है। कभी अपनी अगर हिम्मत को छोड़ दिया कि नहीं ये कार्य तो हम नहीं कर सकते, फिर वो कभी वो कार्य को कर नहीं सकता है।
right.
<clears throat> जैसे कि हमारा काम है फैब्रिक स्टिचिंग का काम है, <clears throat> मतलब कपड़े की सिलाई का काम है, <clears throat> तो हमने शुरू से ही जो है कि अपना कार्य किए, उसी से जो भी बच्चों का भरण पोषण किए। लेकिन अब आगे वही है कि बच्चे अब बड़े हो गए, अब उसके बाद में जो अगर बच्चे अच्छे कार्य करेंगे तो उसमें हमारा भी नाम रहेगा, हमारी शान रहेगी, हमारी समाज में मान मर्यादा रहे। बस इतना ही जो है कि चाहिए, हर माँ बाप को इतना ही चाहिए कि हमारी जो है कि मान मर्यादा बनी रहे। <clears throat> तो जितने भी बच्चे सभी के लिए परमात्मा से यही शुभकामना है, यही अरदास है परमात्मा के चरणों में कि सभी को जो है कि दुनिया का सारे सुख भी मिले, सारी खुशी भी मिले और इनको जो भी मंजिल चाहिए वो मंजिल परमात्मा वहाँ तक पहुँचाए और ये अपने माँ बाप की, सभी बच्चे अपने माँ बाप का नाम रोशन करें और इनको दुनिया का सारे सुख मिले।
Thank you uncle.